मनीष, जिस तरह से पिछले एक साल में आप देखें, पहले पीएफआई फिर एम्बेसीज को टारगेट करना और उसके बाद अब स्कूलों में लगातार 2023 और 2024 की बात करूं, चार से पांच दफा ऐसा मौका आया जब मास लेवल पे, जैसे अभी सोनू कह रहे थे, टारगेट करने की कोशिश और बार बार आईएसआई से लिंक जुड़ना, यानी कि पाकिस्तान चुनाव में हस्तक्षेप करने की कोशिश कर रहा है।
प्रिया, इसे आप इस तरह से देखें, पहले तो मैं अभी का अपडेट दे दूं कि अब से कुछ देर पहले Delhi police कमिश्नर संजय अरोड़ा ने एक पूरी रिपोर्ट होम सेक्रेटरी को दी है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में, और जो हमें जानकारी मिल रही है, हमारे पास वो डिटेल रिपोर्ट कॉपी मौजूद है जिसमें आईपी एड्रेस और साथ में जो मेल जनरेट हुआ है उसके बारे में डिटेलिंग है। ये नौ डिजिट का आईपी एड्रेस है जिसके एंड में फाइव टू है और ये रशिया की एक कंपनी है, वी की कंपनी, वहां से जनरेट किया गया है। ऐसा इनिशियल जानकारी के मुताबिक Delhi Police ने, और जो इस समय आई फोर सी यानी Indian cyber coordination cyber crime coordination centre है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का, उनकी रिपोर्ट में भी इसको डिटेल्ड रिपोर्ट दिया गया है। साथ में जो उनके कॉन्टैक्ट पर्सन है इलेना याकुपोवा, उनसे भी कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश किया गया है। हालांकि इस समय क्योंकि टाइम डिफरेंस होने के साथ साथ जो रशियन एरियाज हैं, रशियन ऑफिस है जहां से अभी अनुमान लगाया जा रहा है कि ये मेल जनरेट हुआ है, वहां से भी संपर्क किया जा रहा है। दूसरी बड़ी बात इसमें यह है कि जिस तरह से एक साथ सोचे समझे तरीके से मॉर्निंग में 4:30 से ये मेल जनरेट होने के बाद लोगों को पहुंचने शुरू हुए, तो इसमें डार्कनेट और वीपीएन का भी इस्तेमाल किया गया, ऐसा रिपोर्ट में कहा गया है। और उसके साथ साथ क्योंकि इस मामले की गंभीरता बहुत ज्यादा थी, आप इसे दो तरीके से डिकोड कर सकते हैं, एक समरिम जिसका जिक्र आप कर रही हैं और एक समर आईआईएम। और ये भी अनुमान लगाया जा रहा है क्योंकि एक बल्क डेटा है, यानी करीबन 130 स्कूलों का डेटा एक साथ उपलब्ध होना, इसमें इसीलिए Delhi Police और साथ में जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं वो पैरेलल इन्वेस्टिगेशन में तीन लेवल पर काम कर रही है। पहली इन्वेस्टिगेशन है इसकी में थ्रेट एनालिसिस था या नहीं आईएसआई, और उसके अलावा आईएसआई की भूमिका इसमें कितनी है, किस हद तक है, और उन्होंने इस प्रोपेगेंडा या फिर दिल्ली में पैनिक मचाने के लिए सोचे समझे तरीके से प्लान के साथ किया। दूसरी इन्वेस्टिगेशन है जो इंस्टीट्यूट जिनके पास एक बल्क डेटा मौजूद होता है, साथ में स्टूडेंट्स डेटा और जो पिछले दिनों जो फोन कॉल्स हुए हैं जो कि होक्स कॉल साबित हुए, उनका असेसमेंट करते हुए Delhi Police और साथ में जो अलग अलग यूनिट्स हैं वो इसको इन्वेस्टिगेट कर रही हैं। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण बात यह है क्योंकि देश की राजधानी दिल्ली है और यहां पर जिस तरह से ये आईपी एड्रेस, दो अलग अलग आईपी एड्रेस है जिनसे ये मेल आया, एक नाइन डिजिट का है, दूसरा एट डिजिट का है, और इसका पूरा जो तार है वो रशिया की एक कंपनी से जाके मिल रहा है और जिसकी इस समय पूरी जानकारी आई फोर सी और साथ में जो जो इस समय इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनके पास मौजूद है। और ये रिपोर्ट में भी जो कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट है एचएम को, जो होम सेक्रेटरी को दी गई है, उसमें ये बोला गया है। तो कहीं से भी पैनिक ना मचे और जल्द से जल्द वो जीरो इन हो, आखिर इसके पीछे की कॉन्स्पिरेसी क्या है, इसीलिए अब ये काम किया जा रहा है। लेकिन चुनौतियां यही कम नहीं होती क्योंकि इसको डिकोड करना एक बड़ी मशक्कत का काम है, क्योंकि जिस तरह से इसे भेजा गया है, एक साथ करीबन 130 से 140 स्कूल का डेटा इकट्ठा करना, ईमेल इकट्ठा करना, यहाँ तक कि प्रिंसिपल्स के जो रियल अकाउंट हैं उन अकाउंट पे इस मेल को जाना, ये सोचे समझे तरीके से पूरा प्लान अप किया गया और फिर उसके बाद इस मेल को किया गया।
जी।
तो हालांकि शुरुआती तौर पर ये माना जा रहा था कि हो सकता है कि स्टूडेंट्स इसमें इन्वॉल्व हों या फिर कोई एक एक बड़ा सिंडिकेट हो जो कि नहीं चाहता था कि स्कूल में एग्जाम्स या फिर स्कूल के एडमिशन को लेकर हो सकता है, लेकिन पैरेलल इन्वेस्टिगेशन में जहां आईएसआई का प्रोपेगेंडा और साथ में जो उनका साइऑप्स डिपार्टमेंट है जो कि इस समय आईएसआईएस को सपोर्ट करता है, उनके प्रोपेगेंडा को फैलाने को सपोर्ट करता है, उसके अलावा ये पैरेलल इन्वेस्टिगेशन दिल्ली सेंट्रिक और रशिया सेंट्रिक भी की जा रही है।
जी मनीष। हम्म। बिल्कुल।
इसीलिए इंटरनेशनल एजेंसी से हेल्प मांगी गई है, जिसमें जो डेटा और साथ में जो मेल का टाइम है जो जनरेट किया गया है मेल का, क्योंकि आप एक बार फिर से बता दें इंडिया और रशिया के टाइम पे जो अंतर है।
हम्म। और जी और हम्म। जी, अब देखिए देश में चुनावी माहौल है तो ऐसे में जो हमारी एजेंसियां हैं वो भी किसी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहेंगी। अब है जैसे कि अभी मनीष कह रहे थे, मैं उन्हीं की बात को आगे बढ़ा रही हूं कि पर्सनल ईमेल जो स्कूल के प्रिंसिपल हैं उनके पर्सनल ईमेल में भी इस तरह के मैसेजेस आए हैं, ईमेल्स आए हैं। इसका ये मतलब तो कम से कम साफ है कि इसमें एक सिंडिकेट तो काम कर रहा है जो देश के भीतर भी बैठा हुआ है, जो पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है।
देखिए बिल्कुल, और यही सबसे बड़ी वजह है कि सबसे पहले तो इसका ओरिजिन पता करना है, जिसके लिए ना केवल आईएफएसओ की टीम बल्कि गृह मंत्रालय से लेकर तमाम जो सेंट्रल एजेंसीज हैं वो संपर्क साधे हुए हैं। क्योंकि जिस तरीके से ये निकलकर सामने आया कि रशिया की एक कंपनी की तरफ से इस मेल को जनरेट किया गया, लेकिन जनरेट करने के साथ ही जिस जो टाइमिंग डिसाइड की गई कि सुबह साढ़े चार बजे एक साथ बल्क में ये ईमेल जो है भेजे जाने हैं, सेम ईमेल भेजा गया है और 100 से ज्यादा स्कूलों को भेजा गया है, दिल्ली एनसीआर के स्कूलों को। तो अचानक से ये कोई प्लानिंग लगता है कि पहले से प्री प्लानिंग थी और इसमें एक शख्स नहीं बल्कि पूरा का पूरा संगठन शामिल हो सकता है। सिर्फ इसके ओरिजिन को ही नहीं पता करना, जैसा कि आपने कहा कि क्या अपने देश के अंदर भी जो संगठन विदेश से बैठकर ये पूरा का पूरा प्रोपेगेंडा रच रहा है, चाहे हम पाकिस्तान की बात करें, अगर आईएसआई आईएसआईएस का प्रोपेगेंडा इसके अंदर इस्तेमाल कर रहा है, जिस आ, मेल का जो शब्द का जो इस्तेमाल किया गया है, जिसका मतलब ही साल 2014 से प्रोपेगेंडा फैलाना है, तो क्या भारत के अंदर भी कुछ ऐसे लोग हैं जो चाहते थे कि विदेश के में जो सरगना है उनके इशारे पर वो भारत के अंदर और स्पेशली इलेक्शन के टाइम दिल्ली एनसीआर में पैनिक फैला दे, जिसमें वो कामयाब भी हुए।
हम्म। जी बिल्कुल अभय, और देखिए देखिए दो बातें तो कम से कम यहाँ जांच एजेंसियों को पता लगानी है। एक तो जैसे कि अभी मनीष ने जिक्र किया कि रूसी आईपी एड्रेस है, जो सर्वर है वो रूसी है, और पाकिस्तान जो आईएसआईएस का कनेक्शन सामने आया है। अब क्या पाकिस्तान की आड़ में कोई ये और साजिश रच रहा है या इसमें दोनों शामिल है, इसको लेकर आगे जांच की जाएगी। मनीष, अभय और सोनू, आप तीनों का बहुत शुक्रिया।